14 सितंबर को यानी कि आज पूरा देश Hindi दिवस मना रहा है, जिसको लेकर देश के सभी शैक्षणिक संस्थानों में विद्यार्थियों के बीच प्रतियोगिता का आयोजन कराया गया। आपको बता दें कि आज़ाद भारत में हिंदी भाषा के उत्थान, विकास और प्रचार प्रसार के लिए 14 सितंबर 1949 को Hindi को राजभाषा का दर्जा दिया गया था। तब से हर वर्ष 14 सितंबर को Hindi के प्रचार प्रसार के लिए तमाम कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। इतना ही नहीं, 14 सितंबर से 21 सितंबर तक Hindi सप्ताह के तौर पर मनाया जाता है। Hindi दुनिया की तीसरी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है, जिसे भारत में करीब 77% लोग बोलते, समझते और पढ़ते लिखते हैं। वहीं इस अवसर पर बरेली स्थित वीरांगना रानी अवंतीबाई लोधी राजकीय महिला महाविद्यालय में Hindi पर व्याख्यान का आयोजन किया गया, जिसमें अध्यापक और अध्यापिकाओं द्वारा छात्राओं को Hindi के प्रति कई व्याख्यान दिए गए। महाविद्यालय में Hindi की सहायक प्रोफेसर हेमलता ने बताया कि हमारे देश की युवा पीढ़ी को हिंदी साहित्य समेत हिंदी समाचार पत्रों को पढ़ना चाहिए, जिससे कि हिंदी भाषा को प्रचार प्रसार करने में आसानी होगी और आगे बढ़ेगी। वहीं महाविद्यालय की कार्यवाहक प्रधानाचार्य मनीषा राव ने बताया कि मिशन शक्ति 3.0 के तहत आज कॉलेज परिसर में स्वास्थ्य शिविर का आयोजन भी कराया गया है, जिसमें छात्राओं ने चेकअप कराया। इस दौरान चिकित्सकों द्वारा कुछ छात्राओं को दवाइयां भी वितरित की गईं।
तो आज के युवाओं का यह कर्तव्य बनता है कि वह अधिक से अधिक हिंदी साहित्य पढ़े, अखबारों को पढ़े और Hindi के साथ साथ अन्य साहित्य को भी पढ़ें, जिससे कि Hindi और अधिक विकसित और पल्लवित हो। यही मेरा संदेश है और यही मैं कहना चाहती हूँ कि बच्चे Hindi के अतिरिक्त अन्य जो हमारी क्षेत्रीय भाषा होती है, लोक भाषा जिसे हम कहते हैं वो, और अन्य भारतीय भाषाएँ जैसे दक्षिण भारतीय भाषा, पश्चिम की भाषाएँ, पूर्व की बोलियाँ, इन सब भाषाओं को मिलकर जब, क्योंकि Hindi की सबसे बड़ी विशेषता है कि वह सबको समाहित या सबको लेते हुए चलती है।
सुबह 10 बजे से आए हुए हैं और अब तक लगभग 70 बच्चों का चेकअप हो चुका है और उन्होंने राय ली है डॉक्टर साहब से और बहुत खुश हैं कि उनका यहाँ फ्री चेकअप हुआ और यहाँ पे उससे रिलेटेड जो डॉक्टर साहब ने जो प्रिस्क्रिप्शन पेपर बनाया उससे रिलेटेड उनको मेडिसिन भी वितरित कराई गई है।